Hello friends, welcome to Midway stocks. चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ मूव कर सकता है। सबसे पहले बात दोस्तों, आज हमने देखा निफ्टी में हमने नीचे के साइड प्लान किया, काफ़ी अच्छा दिन की शुरुआत में ये ऊपर गया, वहाँ से हमको इनसाइड कैंडल मिला, नीचे के साइड हमने ट्रेड किया। तो कल के वीडियो में क्लियरली डिस्कस हमने किया था, ऊपर के साइड का कोई भी ट्रेड अवॉइड करेंगे, नीचे के साइड जब हमें ब्रेकआउट मिलेगा, ब्रेकडाउन मिलेगा तभी ट्रेड करेंगे। बिल्कुल वैसे ही हुआ। बैंक निफ्टी में अगर आप देखें, बैंक निफ्टी में भी सिमिलर इनसाइड कैंडल फॉर्म हुई थी, लेकिन उसने ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिया और उसमें स्टॉप लॉस हो गया होता अगर आपने वो ट्रेड किया था। लेकिन मैंने आपको कल क्लियरली कह दिया था, इसलिए डेफिनेटली आपका लॉस नहीं हुआ होगा। और निफ्टी में आपने जब नीचे ब्रेकआउट मिला तो ट्रेड किया होगा तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा आपका प्रॉफिट हुआ होगा। तो अभी देखते हैं कल हम इसमें क्या प्लान कर सकते हैं। कल के लिए अगर हम देखें तो एक रेंज बन चुकी है 16,000 और नीचे 15,650, इस रेंज के अंदर कल रह सकता है। जैसे कि आज इसने रेंज बाउंड क्रिएट कर दिया बाद में, लेकिन हमको कोई करना नहीं है। ये कल का दिन थोड़ा इंपॉर्टेंट है। मैं आज आपको बहुत ज़्यादा कुछ स्टॉक्स भी देने वाला नहीं हूँ और बहुत ज़्यादा लेवल्स भी नहीं देने वाला हूँ। उसके पीछे रीज़न देखिए, कुछ नहीं करना है, सिर्फ आज की ही स्ट्रेटेजी आपको फॉलो करनी है। ऊपर के तरफ अगर ब्रेकआउट मिलता है इनसाइड कैंडल का तो थोड़ा अवॉइड करना, कोई ट्रेड नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं। अगर ऊपर के साइड ब्रेकआउट देने के बाद जाता भी है और ऊपर तो भी कोई गम करने की ज़रूरत नहीं है, मिस आउट होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। नीचे की तरफ अगर ब्रेकआउट मिलता है either Nifty either bank Nifty, तो उसमें हम ट्रेड करेंगे इनसाइड कैंडल के ऊपर। अभी यहाँ पे देखो ये लेवल दो बार टेस्ट कर चुका है, तो ये मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे अगर आता है तो अभी इसको ब्रेक कर देगा डेफिनेटली, इसमें कोई ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है, इसको अब ये ब्रेक कर सकता है। तो 15,730 एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट है, हो सकता है कि यहाँ आने के बाद फिर से रिट्रेस भी हो जाए, तो इसलिए आप थोड़ा प्लान करना, लेकिन ये सपोर्ट रेजिस्टेंस पे ज़्यादा मत जाना। जहाँ पे आपको इनसाइड कैंडल मिलती है उसके अकॉर्डिंग नीचे की तरफ ब्रेकआउट मिलने पे प्लान करना, इनसाइड कैंडल के अकॉर्डिंग टारगेट लेना। तो बैंक निफ्टी चलिए देखते हैं। बैंक निफ्टी में एक एम पैटर्न फॉर्म हो रहा है 15 मिनट की कैंडल पे। यहाँ पे देखिए बैंक निफ्टी में हमें एक clear cut M pattern form होता हुआ दिख रहा है। ये भी हमें दर्शाता है कि ये लेवल अगर ब्रेक होती है तो ये भी नीचे जाने की मूड में है। यहाँ तक का आपका 33,000 जो राउंड लेवल है वो आपका टारगेट अचीव हो सकता है। तो यम के ब्रेकडाउन पे आप प्लान कर सकते हैं या फिर उससे भी बेहतर है इनसाइड कैंडल पे प्लान करना। तो चलिए स्टॉक अभी हम देखते हैं। फर्स्ट स्टॉक हमारा है टाटा कंज्यूमर। टाटा कंज्यूमर देखना, एक रेक्टेंगल पैटर्न फॉर्म किया है। रेक्टेंगल पैटर्न सिंपल होता है, ऊपर से नीचे आया, कंसोलिडेट किया। अगेन अगर इस लेवल को ब्रेक करता है, यानी कि बॉक्स के बाहर एक कैंडल भी अगर क्लोज देता है, सिर्फ ब्रेकआउट पे आपको प्लान नहीं करना है, क्लोजिंग बेसिस पे प्लान करना है, ये बात आप याद रखना। 15 मिनट की मिनिमम एक कैंडल इसके नीचे अगर क्लोज होती है तो नीचे के साइड हम प्लान करेंगे, टारगेट हमारा रहेगा इंपॉर्टेंट लेवल। पहली बात नोट डाउन करिए 729.80, इस लेवल के नीचे एक कैंडल मिनिमम क्लोज होनी चाहिए, फिर हम नीचे के साइड प्लान कर सकते हैं। टारगेट हमारा रहेगा 723।
और स्टॉप लॉस हमारा रहेगा सेवन थर्टी थ्री पॉइंट नाइन्टी, ये इसमें हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। अगर इसको ऊपर ब्रेकआउट देता है, ऊपर के तरफ एक आध कैंडल क्लोज करता है तो ऊपर के साइड भी उतना ही मूव मिल सकता है। जो ये रेक्टेंगल का साइज है इतना रेंज का आपको ऊपर की तरफ टारगेट मिल सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग भी आप प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक हमारा है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स थोड़ा गैप पेंडिंग है, इस लेवल पे फिर से आ सकता है, गैप फिल करने की कोशिश करेगा। आज अगर देखे ऊपर से थोड़ा नीचे ही आ रहा है, बाद में थोड़ा ऊपर गया, लेकिन ये साइडवेज होते होते फिर से नीचे आ सकता है। तो इसमें भी आपको क्या करना है, टाटा मोटर्स में 15 मिनट की कैंडल पे इनसाइड कैंडल का वेट करना है। ओके, तो आपको ये प्लान समझ आ गया होगा। टाटा मोटर्स में देखना है इनसाइड कैंडल, निफ्टी और बैंक निफ्टी में देखना है इनसाइड कैंडल, और टाटा कंज्यूमर में आपको रेक्टेंगल के ब्रेकआउट पे ट्रेड करना है। बस इतना ही आप प्लान करिए। कल के दिन 17 में है, कुछ बड़ा मूव हो सकता है, तो उस अकॉर्डिंग आपको ज़्यादा भी बिना स्टॉप लॉस के बिल्कुल कोई ट्रेड नहीं करना है और ओवर ट्रेड नहीं करना है। ओके, तो ये बातें ध्यान रखिए। बाकी रेगुलर एनालिसिस कल से हम फिर से जो करेंगे उसमें आपको फुल लेवल्स भी दी जाएगी, सब कुछ आपको बताया जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर चैनल पे नहीं हुए तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन प्रेस करिए। Thank you so much.